तथागत अकेला जीवन यापन करने को क्यों कहते हैं यदि बुद्धी मान समझदार साथी नहीं मिले तो विवेकवान को चाहिए कि वह उसी प्रकार अकेला जीवन यापन करे जिस प्रकार पराजित राजा हारे हुए राष्ट को छोड़ कर अत्वा मस्थ हाती अकेला जंगल में घुमता है यदि बुद्धी मान विवेके मित्र साथ विचन्ने वाला जीवन यात्रा निभाने वाला नहीं मिले तो राजा हारे हुए राजा के समान जैसे हारा हुआ राजा हारे हुए राष्ट को छोड़ कर अकेला घुमता है अत्वा मस्थ हाती के जंगल में अकेले घुमने के समान विवेकवान अकेला विश्रन करे और उत्तमरिती से जीवन यापन करे कुसंगत की अपेक्छा अकेला रहना अच्छा है नमो बुद्धाए